Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ class 1 का हिंदी की वर्कशीट लेके आई हूँ। तो आज हम बात करेंगे class 1 में जो भी बच्चों को पढ़ाया जाता है उसमें से कुछ मैंने टॉपिक्स लिए हैं और उनकी ही मैंने वर्कशीट तैयार की है घर पे, और इसे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप भी इस तरीके से वर्कशीट बना के अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं और घर पे उनको इस तरीके से आप पढ़ा सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से और बहुत ही ईजीली बच्चे कर लेते हैं। तो पहला जो हमारा पैटर्न है वो है जोड़ियाँ बनाओ। तो हिंदी में क्या है कि यहाँ पे हिंदी में कुछ शब्द लिखे गए हैं और साथ में उनकी जो पिक्चर्स हैं उनको ड्रॉ किया गया है। तो पहला हमारा शब्द है अंडा। अंडा का चित्र यहाँ पे कौन सा है उसे हमें मैच करवाना है बच्चे से इस तरीके से। दूसरा है नौका। नौका यानी कि नाव, तो उसको हम इससे मैच कर देंगे। थर्ड है हमारा टोपी, तो टोपी को हम इससे मैच करेंगे। फोर्थ नंबर पे है पत्र यानी कि लेटर, तो इसको इससे मैच करेंगे। और उसके बाद आ जाता है हमारा वृक्ष। वृक्ष यानी कि पेड़, तो ये यहाँ पे मैच हो जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है, आप इस तरीके से बना के अपने बच्चों के साथ इन सब चीज़ों को शेयर कर सकते हैं। बहुत ही ईजीली ये बन जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है बच्चों को इस तरह की जो वर्कशीट है उनको करने में। इसके बाद हमारा पैटर्न है चित्र को देखकर उचित शब्द पर गोला लगाओ। तो यहाँ पे जो पिक्चर बनी है वो है चांद की, यानी कि जो चंदा मामा होता है उसकी पिक्चर बनी हुई है। तो यहाँ पे तीन शब्द लिखे हैं, चांद, सांप, पाँच। तो ये हमारी पिक्चर है चांद की, तो हम इसको गोला करेंगे चांद से, इस पे हम इसको सर्कल कर देंगे। सेकंड जो पिक्चर बनी है हमारी वो एक पक्षी है, तो कौन सा पक्षी है वो हम देख लेते हैं। घोड़ा, तोता, टोपी। तो ये हमारा बना हुआ है तोता, तो हम तोता को गोला कर देंगे यानी कि सर्कल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे शब्द लिखे हैं रंग, डंडा, अंडा, तो ये है अंडा। इसके बाद आ गया हमारा यहाँ पे ठेला, रेल, तेल, तो ये बनी है हमारी रेल, तो हम इसको इसके साथ गोला कर देंगे। तो ये मैचिंग इस तरीके से भी आप बना के दे सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे तीन शब्द लिखे हैं, आप इस तरीके की बना के दे सकते हैं कि पहले शब्द लिख दीजिए, फिर उनकी चित्रों को ड्रॉ कर दीजिए और फिर उनसे आप मिलान करवाइए। तो नेक्स्ट हमारा जो पैटर्न है वो है कि यहाँ पे कुछ मात्राएं दी गई हैं और नीचे यहाँ पे हमारे जो शब्द हैं वो अधूरे हैं और साथ में उनकी यहाँ पे पिक्चर्स बनाई गई है। तो उन्हीं को देख करके हमें इसको पूरा करना है कि कहाँ पे कौन सी मात्रा का इस्तेमाल होगा। तो क्वेश्चन है, चित्र को देखकर ओ, औ, अंग, अह और चंद्रबिंदु की मात्रा लगाएं। तो पहला हमारा यहाँ पे बनाया हुआ है जोकर और लिखा है ज, क, र। तो आपको बच्चे से पूछना है कि इसमें कौन सी मात्रा लगेगी। तो जोकर में जो है वो ओ की मात्रा लगती है, तो आपको यहाँ पे लगवाना है जोकर। ओ की मात्रा लग गई तो जोकर, जोकर। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे अ गुर और यहाँ पे अंगूर बने हैं। तो अंगूर में कौन सी मात्रा लगती है? अंग की मात्रा लगती है, तो यहाँ लग गई अंग की मात्रा, तो बन गया हमारा अंगूर। नेक्स्ट है हमारा खिलना। खिलना क्या है यहाँ पे? खिलौना है, खिलौना बना हुआ है। तो हमारे को यहाँ पे कौन सी मात्रा लगेगी आपको बच्चे से पूछना है इस प्रकार से, तो औ की मात्रा लगेगी। तो ये लगी हमारी औ की मात्रा, तो हमारा बन गया खिलौना। नेक्स्ट है रग और यहाँ है कलर बॉक्स यानी कि रंग। तो रंग में कौन सी मात्रा लगेगी? अंग की मात्रा लगेगी, तो रंग बन गया। इसी प्रकार से यहाँ पे है चांद बना हुआ है और यहाँ पे लिखा है चाँद, तो इसमें कौन सी मात्रा लगेगी? चंद्र बिंदु वाली मात्रा लगेगी। ये वाली जो चंद्र बिंदु की मात्रा होती है बच्चों, वो वाली लगेगी यहाँ पे, तो ये बन गया हमारा चांद। तो इसी प्रकार से आप और भी मात्राओं को दे करके बच्चे के साथ इस तरह से शीट बनाकर शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा पैटर्न है नीचे दिए गए चित्रों में रंग भर के उनके नाम लिखो। तो यहाँ पे एक पतंग बनी हुई है, तो इसमें आपको बच्चे से कलर करवाना है। बच्चा जो है वो अपने अकॉर्डिंग इसमें कलर कर सकता है। तो इस तरीके से आपको कलर करवाना है अच्छे तरीके से और फिर यहाँ पे उसका नाम लिखना है। तो ये है पतंग, तो प तंग ग, पतंग, पतंग। पतंग क्या होता है बच्चों? काइट होता है। उसी प्रकार से यहाँ पे दो पिक्चर्स ऑन बनी है। तो यहाँ पे है आम की पिक्चर, तो आपको बच्चे से पहले उसको कलर करवाना है इस तरीके से, अच्छे तरीके से भरवाना है और फिर आपको लिखना है यहाँ पे अ, आ का डंडा, म, आम। इसी प्रकार से ये बनी है सेब की पिक्चर, तो इसमें आप जो है वो रेड कलर करवाएंगे और फिर आप लिखवाएंगे स, ए की मात्रा, ब, सेब। तो नेक्स्ट पैटर्न हमारा है चित्र पहचान कर नाम लिखो। तो यहाँ पे आपको पिक्चर्स बना के बच्चों को देनी है और फिर उनसे बोलना है कि यहाँ पे आप इसका नाम लिखिए। तो पहला हमारा है मंकी यानी कि बंदर, तो बंदर लिखवाना है आपको बच्चे से। नेक्स्ट है हमारा मोर, तो आपको बच्चे को इस तरीके से बना के देना जो पहचान करके वो खुद लिखे। ये आ गई हमारी नौका। नेक्स्ट है हमारा केला। ये आ गई हमारी बांसुरी। इसके बाद आ गए बादल। इसमें आपको कलर्स भी भरवाने हैं बच्चे से। ये आ गया हमारा छाता।
सेम यहाँ पे कुछ और पिक्चर्स है अनार और गाजर की, तो आप इसमें भी कलर भरवा सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन आंसर हमने रखे हैं। तो सप्ताह के हमने कुछ क्वेश्चंस रखे हैं कि सप्ताह का पहला दिन कौन सा होता है। तो इसके लिए आपके बच्चे को जो है ना वो सप्ताह के दिन यानी कि दिनों के नाम याद होने चाहिए। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, इतवार। तो जब आप इस तरीके से अपने बच्चों को याद करवा देते हैं फर्स्ट क्लास में या करवाना चाहते हैं, तो करवाने के बाद आप उनको इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो बना के दे सकते हैं। तो सप्ताह का पहला दिन होता है हमारा सोमवार। मैं यहाँ पे सिर्फ सोमवार लिख रही हूँ, लेकिन आपको बच्चे से लिखवाना है सोमवार सप्ताह का। इस तरीके से मैं पहला करके दिखा देती हूँ। सोमवार सप्ताह का पहला दिन होता है। इसके बच्चे को बहुत ही अच्छे से याद हो जाता है। सेकंड है हमारा सप्ताह में कुल कितने दिन होते हैं। सप्ताह में कुल हमारे सात दिन होते हैं। कितने दिन होते हैं बच्चों? सात दिन। नेक्स्ट है हमारा मंगलवार के बाद कौन सा दिन आता है। मंगलवार के बाद आता है बुधवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आपके विद्यालय की छुट्टी किस दिन होती है। तो हमारे विद्यालय की छुट्टी रविवार को होती है, रविवार यानी कि संडे। शुक्रवार के बाद कौन सा दिन आता है? शुक्रवार के बाद आता है शनिवार। इसी तरीके से आप महीनों के नाम भी लिख सकते हैं। इसमें मैंने एक और क्वेश्चन आंसर जो है वो ऐड किए हैं। ये है सप्ताह के दिन, यानी कि जैसे तो हमने यहाँ पे क्वेश्चन आंसर्स किए थे, उसके बाद यहाँ पे बीच में कौन सा दिन आएगा, दो दिनों के नाम लिखे और उसके बीच में कौन सा दिन आएगा, तो वो भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। शुक्रवार और रविवार के बीच में कौन सा दिन आता है? शुक्रवार, इसमें आएगा शनिवार, शनिवार। सोमवार के बाद आएगा मंगलवार, वीरवार, वीरवार के बाद शुक्रवार, और बुधवार के बाद आता है हमारा बृहस्पतिवार। इस तरीके से। अब हमारा जो है महीनों के नाम, तो नेक्स्ट हमारा जो पैटर्न है वो है महीनों के नाम। तो महीनों के नाम में हमें लिखना है जनवरी के बाद कौन सा महीना आता है। जनवरी के बाद आता है फरवरी, अक्टूबर के बाद आता है नवंबर, जून के बाद आता है जुलाई, फरवरी के बाद आएगा मार्च, अप्रैल के बाद मई, सितंबर के बाद अक्टूबर, सितंबर दिसंबर के बाद आता है जनवरी, जो सबसे पहला महीना होता है साल का। अब इसी प्रकार से यहाँ पे इनसे पहला महीना कौन सा आएगा, यानी कि मार्च से पहले, दिसंबर से पहले, तो वो भी देख लेते हैं हम लोग। तो मार्च से पहले आता है हमारा जनवरी, फरवरी, मार्च, तो यानी कि पहला आएगा फरवरी, दिसंबर से पहला आएगा नवंबर, मई से पहला आएगा अप्रैल, फरवरी से पहले आएगा जनवरी, नवंबर से पहला आएगा अक्टूबर और जून से पहला आएगा मई। तो इस तरीके की वर्कशीट आप अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं और आशा करती हूँ आज की जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है और आपको लगता है कि ये वीडियो आप लोग आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने लव्ड वन के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thank you so much, thanks for watching.